This news is brought to you by भूशन ज्वलर सोलन लेकिन उन्होंने चार साल में टेक्स ना देकर जन प्रतिनीदी होने की धजियां उड़ाई हैं उन्होंने कहा कि वह चुनाव आयोकी कारवाई के बाद अगली रन्नीती तै करेंगे वहीं राठोर ने कहा कि सभी निश्काशित निताओं को कॉंग्रेस में ले लिया गया है उन्होंने सुरेश चंदेल का कॉंग्रेस में शामिल होने पर स्वागत करते हुए कहा कि उनके अनुभव का कॉंग्रेस लाव उठाएगी उन्होंने कहा कि अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी के अदेशा नूसार सुरेश चंदेल को प्रदेश कॉंग्रेस चुनाव समीती का सह सयोजक न्यूक्त किया जा रहा है राठोर ने कहा कि 25 अप्रेल को हमीरपूर तथा मंडी में कॉंग्रेस प्रतियाशी नामांकन पत्र भर रहेंगे तथा कांगड़ा में 29 अप्रेल को नामांकन भरा जाएगा प्रतियाशी हैं एक मामला प्रकाश में आया है कि पिछले चार सालों से उन्होंने अपनी इंकम टेक्स जो है वो रेगुलर वो नहीं भरते रहे और अफरा तफरी में उन्होंने जाके इंकम टेक्स अथोर्टी से तीन दिन के अंदर अंदर जो है अनुमती ली और वो अपना नॉमिनेशन फाइल करें मुझे यह लगता कि यह पूरा मामला जो है संसनी संसनी खेज है क्योंकि अब वो जो प्ली ले रहे हैं वो यह कह रहे हैं कि मैं अपनी व्यस्ता के चलते स्टेट अफेर्स में मैं व्यस्ता तो मैं इंकम टेक्स रिटर्न नहीं बर पाए ह जो मुझे यह कहना है कि जो मेंबर पार्लेमेंट है यह लौ मेकर और ही कांट एक सच एक्सक्यूज और इग्णोरेंस ऑफ लोई नो एक्सक्यूज वो कहें कि मुझे कानून की जानकारी नहीं की तो यह मामला जो है पूरा गंभीर है और हमने नरिने लिया कॉंग्रेस पा अब आयोग से हम हस्तक शेप की माम जो है आज करने वाले हैं भूशन जेलर सोलन की MDV ने गुपता का कहना है कि शादी विवा के अब भूशनों की खरीद वकिटी अकाउंट खोलने पर ग्रहकों को सुनिश्ची दुपार दिये जाते हैं उन्होंने बताया कि तेहारों के सिजर में ग्रहकों को एक याउन कार पांच स्कुटी वर देरों इनाम दिये गए हैं डायमन की खरीद पर 40 प्रतिशत की छूट दी जा रही है तो देर किस बात की अपनी सुन्दरता को चार चांद लगाने के रिए चले आएं भूशन जेलर सोलन